नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर महाराष्ट्र से आपको बता रहे हैं, जहां Uddhav Thackeray को बहुत बड़ा झटका लगा है। Uddhav Thackeray के हाथ से पार्टी गई, सत्ता गई, कुर्सी गई, अब symbol जाने का भी खतरा है। और इसी बीच बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि Shiv sena के हजारों कार्यकर्ता शिंदे कैंप में शामिल हो गए हैं। Dussehra rally होनी है और रैली के पहले ये Uddhav Thackeray के लिए बहुत बड़ा झटका है। Worli इलाका बताया जा रहा है जो Aditya Thackeray का गढ़ है, तो वहां पे शिंदे कैंप ने बड़ी सेंधमारी की है, जिसमें बताया जा रहा है कि 3000 से ज्यादा कार्यकर्ता शिंदे कैंप में शामिल हो गए हैं। तो Dussehra rally के पहले कितना बड़ा झटका Uddhav Thackeray के लिए, इसी बड़ी खबर के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. एक साथ 3000 से ज्यादा कार्यकर्ता शिंदे कैंप में शामिल, कितना बड़ा झटका उद्धव के लिए?
देखिए, इसको कहते हैं राजनीति शास्त्र में डोमिनो इफेक्ट, कि जब आपका घर टूटना शुरू होता है तो एक के बाद एक आपके किले जो है वो धराशायी होने लगते हैं। तीन इंपॉर्टेंट चीज जो अगले एक सप्ताह के अंदर तय होना है। पहली चीज, दशहरे के ऊपर ये जो Shiv sena की ट्रेडिशनल रैली है, दोनों ही लीडर Uddhav Thackeray और, आ, Eknath Shinde, ये दोनों ही अपनी अलग-अलग रैलियां कर रहे हैं। रैली Mumbai में होने वाली है। एक बात समझ लीजिए कि ये जो Mumbai है, Mumbai में अब तक Uddhav Thackeray के साथ कई सारे लोग थे। Uddhav Thackeray को जो छोड़ने वाले ज़्यादातर जो लीडर्स हैं वो Mumbai के बाहर, जहां पूरी तरीके से Uddhav Thackeray को चारों खाने चित कर दिया। मतलब ये आखिरी किला था जिसे Eknath Shinde को ढाना था और उसकी शुरुआत हो रही है। तो पहली चीज ये दशहरे की रैली, दोनों तरफ से ये तैयारी होगी, ये बताने की, ये दिखाने की। मीडिया भी उसको दिखाएगा कि भाई कौन है Mumbai का बादशाह, Shiv sena के ऊपर किसका अधिकार है, इसकी लड़ाई चली रही है। तो एक मसला ये। दूसरा, ये जो रैली हो रही है, ये रैली आगे तय करेगा कि जो अगले एक सप्ताह दो सप्ताह के अंदर वहां जो बीएमसी के चुनाव की जो तारीखें आने वाली हैं दशहरे के बाद, वो इसका स्टार्टिंग पॉइंट होगा। Uddhav Thackeray अगर बीएमसी में फिर से चुनाव नहीं जीतते हैं, उनकी हुकूमत वहां पे नहीं आती है, Uddhav Thackeray के हाथ सब कुछ चला जाएगा। Uddhav Thackeray will become a non player.
संगठन रहेगा, दबदबा रहेगा, भाई हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे के सुपुत्र कहलाए जाएंगे, लेकिन उद्धव ठाकरे शिवसेना गुट, उसकी साख, उसकी धाक और उसकी जो लेजिटिमेसी है वो पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी। क्यों, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। और तीसरा, ये जो सिंबल की जो लड़ाई चल रही है इलेक्शन कमीशन में, वो भी तय होना है। तो ये दो तीन चीज़ें बहुत ही क्रूशियल, बहुत ही इंपॉर्टेंट। अभी कुछ दिन पहले आपने सुना होगा, Capital TV ने बताया था कि किस तरीके से 10 राज्यों के शिवसेना के चीफ्स ने Eknath Shinde का दामन थामा और उन्होंने Uddhav Thackeray को टाटा बाय बाय कह दिया। मतलब Mumbai के बाहर महाराष्ट्र के अलग-अलग जगहों में भी Eknath Shinde का दबदबा, महाराष्ट्र के बाहर पूरा का पूरा जो दबदबा जो है, पूरी ते पूरी संगठन जो है वो Eknath Shinde के साथ। अब बच गया Mumbai, और ये Mumbai में Eknath Shinde को पटखनी देने के लिए ये जरूरी था कि आप अपने इस किले को बचा के रखें, लेकिन Eknath Shinde बड़े शातिर खिलाड़ी निकले। 4000 से ज्यादा शिवसैनिक बाकायदा ये लोग मुख्यमंत्री के दफ्तर आकर, घर आकर वर्षा, और इन्होंने Eknath Shinde के गुट को ज्वाइन किया है। और ये लोग कहां से हैं? आप देखिए क्या साइकोलॉजिकल इसको कहते हैं कि लड़ाई चल रही है। ये सारे के सारे कार्यकर्ता Worli से हैं। Worli क्या है? तो Worli Aditya Thackeray की कंस्टिट्यूएंसी है। मतलब ये आंख बंद डब्बा गायब। आपने Aditya Thackeray के पैर के नीचे से उसकी पूरी जमीन आपने खिसका ली। एक कंस्टिट्यूएंसी के अंदर 3000 4000 कार्यकर्ता अगर आपके निकल जाएं, वो किसी और गुट में शामिल हो जाएं, आपके पास कुछ बचेगा ही नहीं, कितने भी बड़े लीडर आप हों। तो ये मैसेज कहां जा रहा है कि Uddhav Thackeray के गढ़ में, शिवसेना के गढ़ से, Aditya Thackeray Uddhav Thackeray के गढ़ से आपने 4000 कार्यकर्ताओं को तोड़ लिया, तो इसका मतलब है कि आने वाले दिनों में ये बीएमसी चुनाव से पहले Mumbai के अंदर तमाम अलग-अलग इलाकों से भी लोग Uddhav Thackeray को छोड़कर Eknath Shinde के साथ आएंगे। तो दो चीजें हुई, एक साइकोलॉजिकल वॉर में Eknath Shinde ऊपर, Aditya Thackeray को बहुत बड़ा नुकसान, उनकी राजनीति को बहुत बड़ा नुकसान, और एक जो उनको इस तरह से नॉन प्लेयर, एक जूनियर प्लेयर माना जा रहा था, कि भाई Uddhav Thackeray के बाद वही संभाल सकते हैं, Uddhav Thackeray से तो चीज़ें नहीं सुधरी। लेकिन ये जो चार हज़ार तीन हज़ार की जो संख्या है कि कार्यकर्ता उधर चले गए, ये इनकी राजनीति के ऊपर एक बहुत बड़ा धब्बा लग गया।
फिलहाल तो Dussehra rally को लेकर दोनों गुट में लड़ाई देखने को मिल रही थी। हालांकि शिवाजी पार्क में उद्धव को परमिशन तो मिल गई, पर बार बार Uddhav Thackeray बाहर आते थे, कहते थे कार्यकर्ता इकट्ठा हो, भीड़ जुटाने की जो वो कोशिश कर रहे थे। अब 4000 कार्यकर्ता एक साथ ही शिंदे गुट में चले गए तो कौन आएगा Dussehra rally?
देखिए, भीड़ तो दोनों में ही आएगा। ये लोग अपनी पूरी जिंदगी वो पैसे दें या एन केन प्रकारेन, भीड़ तो लाना पड़ेगा। Eknath Shinde के भी की भी रैली में भीड़ होगी और शिवसेना Uddhav Thackeray के भी, क्योंकि ये भीड़ दिखाना ज़रूरी है। समस्या क्या है कि ये भीड़ किस तरह की होगी, क्या एक्टिव कार्यकर्ता Mumbai के, ये देखिए एक बात समझ लीजिए, मैं बार बार इसको डिफ्रेंशिएट कर रहा हूं, Mumbai के अंदर और Mumbai के बाहर। बताया ये जा रहा है कि इस Dussehra rally के लिए बाहर से भी कार्यकर्ताओं को बुलाया जा रहा है, तो रैली बड़ी होगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। झंडों की संख्या के ऊपर भी कंपटीशन चल रहा है कि कितने बड़े-बड़े झंडे वहां पे होंगे, होर्डिंग कितना बड़ा-बड़ा होगा, ये आपस की तैयारी है। ये दोनों ही रैलीज में भीड़ होंगी, लेकिन इम्पॉर्टेंट क्या है? इम्पॉर्टेंट ये है कि जो अगला जो बीएमसी का जो चुनाव जिसकी तारीख अब तय होने वाली है, बहुत जल्द वहां पे इसकी घोषणा होगी, उसमें इन रैलियों का ये जो कार्यकर्ता छोड़ के जा रहे हैं, अलग-अलग जगहों से जो खबर आ रही है, जिस हिसाब से जो सिंबल का मसला है जो इलेक्शन कमीशन तय करने वाला है, वो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं आपको बताऊं कि जिस तरह की खबरें Shiv sena के Uddhav Thackeray के गुट की तरफ से आ रही है कि जब से उनको ये मालूम चला है कि सुप्रीम कोर्ट ने Uddhav Thackeray की अर्जी को दरकिनार कर दिया है और इलेक्शन कमीशन के हाथ छोड़ दिया है कि वो तय करें कि भाई किसके हाथ में तीर धनुष होगा, Uddhav Thackeray के गुट के अंदर खलबली मची हुई है। कोई भी लोकल लीडर ये नहीं चाहेगा Shiv sena का कि वो नए सिंबल पे चुनाव लड़े। सिंबल इज सो इंपॉर्टेंट. किसी भारतीय जनता पार्टी के लीडर को आप ये कहें कि आप नाव छाप के ऊपर जो है आप चुनाव लड़ो, कोई मानेगा? उसको तो कमल चाहिए। तो ये जो Shiv sena के जो लोग हैं उनको तो उस सिंबल से जीत मिलती है। तो ये एक बहुत बड़ा, जिसको कह सकते हैं कि सांस अटकी हुई है Uddhav Thackeray की। और जो अंदर खाने, ये जो गड़बड़, एक जो एक्सोडस का एक जो वजह है, Mumbai के अंदर में जो तीन हज़ार लोग क्यों आ गए, ये क्यों आ, लोग जो है Mumbai में छोड़ छोड़ के आ रहे हैं, वो उसका एक रीज़न सबसे बड़ा ये है कि जो Uddhav Thackeray बड़े मायूस होकर वो अपने मीटिंग्स में कहते हैं कि नए सिंबल की तैयारी हमें रखनी चाहिए।
उनको लगता है कि उनकी जो लोग उनके पास आ रहे हैं उनका पर्सनल कमिटमेंट, जो उसको कह सकते हैं कि विश्वास है Uddhav Thackeray में नहीं। अरे राजनेता तो राजनेता होता है, पॉलिटिशियन लोकल लेवल का तो पॉलिटिशियन होता है, उसको नहीं बड़े बड़े चीजें चाहिए, उनको मोदी से नहीं लड़ना, उनको अमित शाह को नीचा नहीं दिखाना। उनके सामने सिंपल सा एक अपना टारगेट होता है कि हमें टिकट मिल जाए और मैं चुनाव जीत जाऊं। तो टिकट मिल भी जाए तो चुनाव जीते वो कैसे? तो पहला चीज उसको लगता है कि जब भाई सिंबल जहां मिल जाए, और आपका लीडर खुद कह रहा है कि नए सिंबल की तैयारी शुरू रखो, तो इसमें और भी दहशत में है। और इसलिए ये जो एक्सोडस का जो मसला जो चल रहा है, लोग जो Uddhav Thackeray गुट को छोड़ छोड़ के भागे जा रहे हैं, इसमें और भी तेजी आएगी। मतलब ये तीनों ही इंपॉर्टेंट मुद्दों के ऊपर Uddhav Thackeray को बहुत बड़ा झटका लगा है। और ये जो 3000 4000 की संख्या में Worli के Aditya Thackeray के कंस्टिट्यूंसी से लोग जो Eknath Shinde की तरफ आए हैं, ये इसको कह सकते हैं कि एक डेथ ब्लो है Uddhav Thackeray गुट को।
जी, एक दो सवाल और है मेरा आपसे। अभी तो तीन चार हजार कार्यकर्ताओं की शामिल होने की खबर है, क्या ये संख्या और आगे बढ़ेगी? और एक खबर ये भी सामने आ रही है कि कई विधायक, कई एमएलए शिंदे के संपर्क है, यहाँ तक कि शिवसेना सचिव मिलिंद नार्वेकर भी शिंदे कैंप में शामिल होने वाले।
अभी देखिए, आपने तो ऐसा सवाल कर दिया, ये तो और भी इंटरेस्टिंग बात आप बता रही हैं कि नार्वेकर जो हैं ये दरअसल आंख नाक कान हुआ करते थे। ये जो Eknath Shinde के गुट के साथ जो ज़्यादातर लोग आए हैं, उनकी यही दिक्कत ही थी कि ये संजय राउत, ये नार्वेकर, ये सब तीन चार लोग मिलके Uddhav Thackeray को गलत चीज़ें बताते हैं, वो अलग रास्ते पे ले गए हैं, उनकी वजह से गलत फैसले हो रहे हैं। नाराजगी उन लोगों के साथ ही थी जिस वजह से Uddhav Thackeray को इन लोगों ने छोड़ा। और अब खबर ये आ रही है कि उनको भी तोड़ दिया जाएगा। मतलब ये आप समझिए कि Uddhav Thackeray को पूरी तरीके से साइडलाइन करने में इन लोगों ने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है। मैं आपको एक और बात बता दूं, मातोश्री के अंदर काम करने वाले दो शख्स जो शुरुआत से ही हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे के सेवक रहे, वो भी Eknath Shinde के साथ चले गए। तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है इनके बर्ताव में, इनकी भाषा में, इनकी बिहेवियर में, इनके काम काज करने के तरीके में। और ये इंट्रोस्पेक्शन कभी Uddhav Thackeray, Aditya Thackeray कर नहीं पाए हैं, इसलिए जो अपने थे वो छोड़ के Eknath Shinde के पास जा रहे हैं। और ये बीएमसी चुनाव के पहले हो रहा है, वो बहुत ही घातक है। Uddhav Thackeray असेंबली इलेक्शन को लूज करने का तो अफोर्ड कर सकते हैं। Uddhav Thackeray अगर बीएमसी से बाहर हो गए, Uddhav Thackeray गुट की कोई संभावना नहीं बचेगी राजनीति में। वो एक जो कह सकते हैं कि ट्वेल्थ मैन की भूमिका में आ जाएंगे। ये Shiv Sena Eknath Shinde की पूरी तरीके से हो जाएगी।
धन्यवाद जानकारी के लिए। तो Dussehra rally होनी है, रैली के पहले ही उद्धव गुट को बहुत बड़ा झटका लगा है। एक साथ 3000 से ज्यादा कार्यकर्ता शिंदे कैंप में शामिल हो गए हैं, जिसे बीएमसी चुनाव को देखते हुए भी Uddhav Thackeray के लिए बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.